बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हुआ हूँ और आज की वीडियो जो का ताल्लुक आलू बुखारे की एक वैरायटी का तारुफ़ भी है और उसका फल भी आपको दिखाना मकसूद है। तो ये जो आप आलू बुखारे का फल देख रहे हैं, ये एक japani variety का फल है, आलू बुखारे की japani variety। इसका नाम है japani Methley। ये देखें इस पर कितनी फ्रूटिंग है। और ये आप देखें कितना लार्ज साइज़ का फल है। इसका जो ये हमने एक ग्राफ्टिंग की थी और ग्राफ्टिंग के लिए जो रूट स्टॉक हमने इस्तेमाल किया था वो मेरियाना आलूचे का रूट स्टॉक इस्तेमाल किया था। तो तो इसके लिए मुख्तलिफ़ किस्म के रूट स्टॉक इस्तेमाल किए जा सकते हैं। बाज़ इलाकों में सीडलिंग पीच यानी आड़ू का रूट स्टॉक भी इस्तेमाल करते हैं, सीडलिंग एप्रिकाट का रूट स्टॉक भी इस्तेमाल करते हैं, वह उसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए जो सबसे अच्छा रूट स्टॉक है वो यही रूट स्टॉक है, मेरियाना आलूचे का रूट स्टॉक। इसके ऊपर इसकी फ्रूटिंग भी बहुत ज़्यादा होती है और इसके अलावा इसका फल का साइज़ भी बहुत बड़ा होता है बनिस्बत पीच के रूट स्टॉक के। ये देखें इसका कितना बड़ा फल है, लार्ज साइज़ का फल है। तो ये एक japani variety है। इसका, इसकी चिलिंग रिक्वायरमेंट्स तकरीबन इसकी साढ़े तीन सौ तक है। तो इसका मतलब ये है कि ये पाकिस्तान के तमाम गर्म इलाकों मासवाए सिंध और बलूचिस्तान के इंतहाई गर्म इलाकों को छोड़कर पूरे पाकिस्तान में ये काश्त की जा सकती है। इसका फल बहुत खूबसूरत होता है, गुच्छों की शक्ल में लगता है, बहुत नरम और जूसी होता है और बहुत मीठा भी होता है। अगर इसका फल ज़्यादा देर पर हम दरख्त पर अगर इसको रहने दें तो ये ज़्यादा मीठा हो जाता है, काफ़ी ज़्यादा इसमें मिठास ज़्यादा आ जाती है। तो क्योंकि दरख्तों पर चमगादड़ वगैरह का ख़तरा होता है, इसका भी फल फ्रूटिंग बहुत ज़्यादा थी, इस दरख्त की फ्रूटिंग बहुत ज़्यादा थी, लेकिन कुछ फल चमगादड़ ने वो काफ़ी नुकसान कर दिया है। तो चमगादड़ों के हवाले से ऑलरेडी मैं एक वीडियो बना चुका हूँ कि चमगादड़ों को दरख्त से कैसे दूर रखता रखना है और इसके लिए हम मैग्नेट का इस्तेमाल करते हैं। और आज हमने इसके ऊपर एक मैग्नेट का टुकड़ा भी लटका दिया है। इंशाअल्लाह ये फ्रूटिंग जो है बाकी वो चमगादड़ों के दस्त से दूर हो जाएगी। तो इस वैरायटी को आप लाजमी ट्राई करें, बिलखुसूस गर्म इलाकों के रहने वाले, सर्द इलाकों में भी ये बहुत अच्छा परफॉर्मेंस देती है। वो इसलिए कि ये एक लेट ब्लूमिंग variety है, यानी इसके जो फूल खिलते हैं वो लेट सीज़न में खिलते हैं। और सर्द इलाकों में बिलखुसूस ये प्रॉब्लम होती है कि वहाँ लेट सीज़न तक फ्रास्ट यानी कोर का इशू होता है। और अगर खुबानी आलू बुखारे या किसी दूसरे फलदार दरख्त की अगर वहाँ ब्लूमिंग जल्दी हो, उनके फ्लावर बहुत अर्ली करें तो लेट फ्रास्ट की वजह से उनको नुकसान भी हो सकता है, नतीजतन फल काफ़ी कम बनता है। चूँकि फ्रूटिंग बर्ड्स को लेट फ्रा लेट फ्रास्ट जो है किल कर सकती है। तो इस वैरायटी का ये इशू नहीं होता है। वो इसलिए कि इसका जो ब्लूमिंग पीरियड होता है वो काफ़ी लेट होता है। तो ये जो वैरायटी है, ये दूसरे आलू बुखारों जिनकी ब्लूमिंग या फ्लावरिंग लेट होती है, उनके लिए एक ज़बरदस्त pollinizer का काम भी करती है। वो इसलिए कि ये एक सेल्फ फर्टाइल वैरायटी है। तो सेल्फ फर्टाइल होने की वजह से ये दूसरे आलू बुखारे, बिलखुसूस जापानी आलू बुखारों के हवाले से मैं बात कर रहा हूँ, उनके लिए एक ज़बरदस्त pollinizer का काम करती है। तो आलू बुखारे बुनियादी तौर पर दो किस्म के होते हैं, एक यूरोपियन प्लम्प और दूसरे japani plum. तो japani आलू बुखारों की ज़्यादातर वहाँ ज़रूरत पड़ती है पोलिनेशन की। यूरोपियन प्लम्प जो होते हैं वो ज़्यादातर सेल्फ फर्टाइल होते हैं, लेकिन japani टाइप के जो आलू बुखारे होते हैं वो सिर्फ japani, दूसरे japani टाइप के आलू बुखारों की जो वैरायटी होती है उन्हीं को जो ये पोलिनेट कर सकते हैं। यूरोपियन वैरायटियों की ये हरगिज़ पोलिनेट नहीं कर सकते। इसलिए जहाँ अगर आपने कहीं japani टाइप आलू बुखारे लगाए हुए हैं, उनका फल कम अगर आता है, फ्लावरिंग बहुत ज़्यादा है, तो ये पोलिनेशन का मसला है। तो इस पोलिनेशन के मसले को हल इसी तरह किया जा सकता है कि वहाँ पर आप दूसरी japani आलू बुखारों की वैरायटी लगा दें, लेकिन उनका ब्लूमिंग टाइम या फ्लावरिंग टाइम बिल्कुल सेम होना चाहिए, एक ही होना चाहिए। तो इस वैरायटी को आप लाजमी ट्राई करें, गर्म इलाकों के रहने वाले भी इस वैरायटी को ट्राई करें, इंशाअल्लाह बहुत ज़्यादा ये फ्रूटिंग देती है। बाज़ औक़ात इसका फल इतना ज़्यादा होता है कि शाखें इनका टूटने का ख़तरा होता है। तो अगर इसको आप, ये कमर्शियल वैरायटी हरगिज़ नहीं है, ये एक home gardener के लिए ब्रीड की गई है, क्योंकि इसका फल बहुत नरम, सॉफ्ट और बहुत जूसी होता है, जिसको एक जगह से कैरी दूसरी जगह तक कैरी करना काफ़ी मुश्किल होता है। और इसलिए home gardener इसको बिलखुसूस वो ट्राई करें और इसके फल का भरपूर से फल से इंजॉय करें। ये इंशाअल्लाह ये वैरायटी आपको भरपूर फल देगी और बहुत आला क्वालिटी का फल इसका होता है। तो आज की मेरी ये वीडियो बस इसी पर मैं ख़त्म करता हूँ। अगर आपकी ये अगर ये वीडियो आपको पसंद हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर भी करें और मेरे चैनल Hamza Afaq Nursery को सब्सक्राइब भी करें। इंशाअल्लाह नेक्स्ट आलू बुखारे की एक दूसरी वैरायटी के साथ हाज़िर होंगे। उस वक्त तक के लिए खुदा हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।